हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel S smart classes में। जैसे कि हम सीटेट सेकंड पेपर के लिए NCERT की साइंस कंप्लीट कर रहे हैं तो आज यहाँ पर क्लास एट का हम चैप्टर टेन कंप्लीट करेंगे। इससे पहले देखिए CLASS-6 और सेवन्थ की बुक हम कंप्लीट कर चुके हैं, जिसने ना देखा हो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ा हुआ है प्लेलिस्ट का, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी चैनल पर नए हैं वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको आगे भी मिलते रहें। आज का देखिए चैप्टर है अध्याय टेन ध्वनि। बहुत ही अच्छा चैप्टर है, बहुत सारे पॉइंट्स आपको इसमें मिलने वाले हैं। जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं सभी को मैंने यहाँ पर इंक्लूड किया हुआ है। इसका पीडीएफ भी मैं अपने व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप में भेज दूंगी, वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। फर्स्ट पॉइंट है देखिए, ध्वनि कंपित वस्तुओं द्वारा उत्पन्न होती है। जब भी किसी वस्तु में कोई कंपन होगा तो क्या होगा, वहाँ पर ध्वनि उत्पन्न होगी। किसी वस्तु की अपनी माध्य स्थिति के इधर उधर आगे पीछे होने की गति को कंपन कहते हैं। जब भी कोई वस्तु अपने माध्य स्थिति के इधर उधर जाएगी या आगे पीछे होगी तो उसमें कंपन उत्पन्न होगा। कुछ स्थिति में ये कंपन आसानी से दिखाई दे जाते हैं, लेकिन अधिकांश स्थिति में उसका आयाम इतना कम होता है कि हम उन्हें देख नहीं पाते हैं, सिर्फ अनुभव कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है देखिए, मंजरी, मंजीरा, मंजीरा, झांझ। जब ढोलक बजाते हैं तो पहले लोग मंजीरा बजाया करते थे, इसी को झांझ भी कहते हैं। जो दो ठो कटोरी जैसे कि रहती हैं उन्हीं को पीटा जाता है आपस में। घटम तथा नूट मिट्टी के बर्तन होते हैं ये, तथा करताल, ये वाद्य यंत्र सामान्यतः हमारे देशों में अनेक भागों में बजाए जाते हैं। इन वाद्य यंत्रों को केवल पीटा या आघात किया जाता है। जैसे मैंने मंजीरा को बताया, दो कटोरी जैसे की होती हैं, दोनों को पीटा जाता है, इसमें से आवाज़ आती है। मनुष्यों द्वारा उत्पन्न ध्वनि। मानव में ध्वनि वाक यंत्र अथवा कंठ द्वारा उत्पन्न होती है। वाक यंत्र कंठ पर कठोर उभार होता है, जिसके जो निगलते समय चलता हुआ प्रतीत होता है। शरीर का यह भाग वाक यंत्र कहलाता है। तो देखिए पुरुषों में जो होता है ये वाक तंत्र ज़्यादा उभरा हुआ दिखता है, जबकि स्त्रियों में ज़्यादा उभरा हुआ नहीं दिखता है। वाक यंत्र या कंठ के आर पार दो वाक तंतु इस प्रकार तनित होते हैं कि उनके बीच में वायु के निकलने के लिए एक संकीर्ण झिरी बनी होती है। जब फेफड़े वायु को बलपूर्वक झिरी से बाहर निकालते हैं तो वाक तंतु कंपित होता है, जिससे ध्वनि उत्पन्न होती है। तो देखिए जब फेफड़ों द्वारा वायु बलपूर्वक बाहर निकाली जाती है तो तो वाक तंत्र जो होता है वो कंपित होता है और इससे क्या होती है, ध्वनि उत्पन्न होती है। पुरुषों के वाक तंतुओं की लंबाई लगभग 20 मिलीमीटर होती है, जबकि महिलाओं में लगभग 5 मिलीमीटर होती है। जो मैंने अभी आपको बताया कि पुरुषों में ज़्यादा होती है और महिलाओं में कम होती है। पुरुषों में उभरा हुआ वाक तंत्र दिखता है और महिलाओं में उभरा हुआ नहीं दिखता। गले में देखिए, पुरुषों के आप लोगों ने देखा होगा कि गले में उभरा हुआ होता है, वही होता है वाक तंत्र। नेक्स्ट पॉइंट है, बच्चों के वाक तंतु बहुत छोटे होते हैं। यही कारण है कि पुरुष, महिलाओं तथा बच्चों की वाक ध्वनियाँ भिन्न भिन्न होती हैं। बच्चों की आवाज़ कितनी कोमल सी, नॉर्मल सी होती है, ना ही कोई उसमें भारीपन होता है, ना ही कोई सुरीलापन। तो उनके जो वाक तंत्र होते हैं बहुत ही कम होते हैं।
नेक्स्ट देखिए, ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। ध्वनि जब एक जगह से दूसरी जगह जाती है मतलब तो उसका जो संचरण होता है उसके लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, कोई ना कोई माध्यम जरूर होना चाहिए। ध्वनि निर्वात में संचरित नहीं होती है। प्रकाश जो होता है देखिए निर्वात में भी संचरित हो जाता है, तभी वो सूर्य से नीचे तक आ जाता है, क्योंकि बीच में कई जगह निर्वात मिलता है। लेकिन जो ध्वनि होती है निर्वात में संचरित नहीं हो सकती है, इसके लिए कोई माध्यम होना चाहिए, भले ही वायु ही हो, जल हो, कुछ भी माध्यम होना चाहिए। नेक्स्ट है, किसी ध्वनि किसी भी ठोस में संचरण कर सकती है। ध्वनि ठोस द्रवों तथा गैसों में संचरित हो सकती है। हम ध्वनि को अपने कान द्वारा सुनते हैं। कान के बाहरी भाग की आकृति कीप फनल जैसी होती है। जब ध्वनि कान में प्रवेश करती है तो यह नलिका से गुजरती है, जिसके सिरे पर एक पतली झिल्ली दृढ़ता से तनित होती है, इसे कर्णपटह कहते हैं। कर्णपटह कंपनों का अंतर कर्ण तक भेज देता है, वहाँ से संकेतों को मस्तिष्क तक भेज दिया जाता है। इस प्रकार हम ध्वनि को सुनते हैं। तो देखिए कानों के द्वारा ध्वनि सुनी जाती है। कंपनों जो कंपन होते हैं कर्णपटह उनको कर्ण तक भेजता है और कर्ण से संकेतों के माध्यम से वो मस्तिष्क से तक भेजता है और इसी प्रकार ध्वनि हमें सुनी और समझी जाती है। नेक्स्ट देखिए कंपन का आयाम, आवर्तकाल और आवृत्ति। प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को दोलन की आवृत्ति कहते हैं। एक सेकंड में जितने भी दोलन होंगे वही उसकी आवृत्ति कहलाएगी। आवृत्ति को हर्ट्ज में मापा जाता है, इसका संकेत एच जेड होता है। तो हर्ट हर्ट्ज देखिए ये होता है आवृत्ति का मात्रक होता है, ये हर्ट्ज में आवृत्ति को मापा जाता है। हर्ट्ज आवृत्ति का एक दोलन प्रति सेकंड के बराबर होती है। तो मतलब एक दोलन एक सेकंड में कितने दोलन होंगे वही हो जाएगा आवृत्ति। एक दोलन में जितने भी, सॉरी, एक सेकंड में जितने भी दोलन करेगी ध्वनि तो वही उसकी आवृत्ति हो जाएगी। आयाम तथा आवृत्ति ध्वनि के दो महत्वपूर्ण गुण होते हैं। देखिए एक आयाम हो गया, एक आवृत्ति, ध्वनि की ये दोनों गुण होते हैं। ध्वनि की प्रबलता इसके आयाम पर निर्भर करती है। जब किसी कंपित वस्तु का आयाम अधिक होता है तो उसके द्वारा उत्पन्न ध्वनि प्रबल होती है, जब आयाम कम होता है तो ध्वनि मंद होती है। तो देखिए दो दो महत्वपूर्ण गुण ध्वनि के आयाम और आवृत्ति हो गई। आवृत्ति आपके समझ में आ ही गई कि एक सेकंड में जितने दोलन ध्वनि करेगी वो उसकी आवृत्ति हो जाएगी। और आयाम की बात करें तो ध्वनि की प्रबलता आयाम पर निर्भर करती है। आयाम अधिक तो ध्वनि तेज होगी और आयाम कम होगा तो ध्वनि धीमी होगी। नेक्स्ट है, ध्वनि की प्रबलता ध्वनि उत्पन्न करने वाले कंपनों के आयामों के वर्ग के समानुपाती होती है। जैसे आयाम दोगुना हो जाए तो प्रबलता चार के गुणक में बढ़ जाती है। याद रखिएगा कि अगर आयाम आपका दस है तो और ध्वनि की प्रबलता आपकी पाँच है, आयाम को दोगुना कर दिया जाएगा तो अगर बीस हो जाएगी आयाम तो ध्वनि कितनी बढ़ जाएगी, चार गुना बढ़ जाएगी, मतलब ये चार पाँच चौको बीस, ये भी देखिए बीस हो जाएगी। मतलब देखिए ये नहीं कि दोनों बराबर हो जाएंगी, मतलब ये है यहाँ पर कि अगर आयाम दोगुना हो जाएगा तो प्रबलता चार के गुणक में बढ़ जाएगी, प्रबलता चार गुनी हो जाएगी। और ध्वनि की जो तीव्रता होती है वो आयाम पर निर्भर करती है, आयाम अधिक तो तीव्रता अधिक, आयाम कम तो तीव्रता कम। नेक्स्ट है, अस्सी डेसिबल से अधिक प्रबल शोर शरीर के लिए कष्टदायक होता है। तो देखिए अस्सी डेसिबल से अगर अधिक का शोर हो रहा है तो शरीर के लिए कष्टदायक होगा। प्रबलता को डेसिबल मात्रक में व्यक्त किया जाता है। तो ध्वनि की जो प्रबलता होती है उसका मात्रक देखिए डेसिबल होता है। आवृत्ति का मात्रक हर्ट्ज मैंने बता ही दिया आपको। आवृत्ति ध्वनि की तीक्ष्णता या तारत्व को निर्धारित करती है। यदि कंपन की आवृत्ति अधिक है तो हम कह सकते हैं कि ध्वनि तीखी है, यदि कंपन की आवृत्ति कम है तो हम कह सकते हैं ध्वनि का तारत्व कम है।
मतलब देखिए, अगर आवृत्ति अधिक होगी तो ध्वनि सुरीली होगी, पतली होगी, और अगर आवृत्ति कम होगी तो ध्वनि जो होगी भारी होगी। नेक्स्ट है ढोल मंद। ढोल मंद आवृत्ति से कंपित होता है, इसलिए यह कम तारत्व की ध्वनि उत्पन्न करता है। ढोल देखिए ढम ढम बोलते हैं, आवृत्ति इनकी मंद होती है, धीरे धीरे मंद आवृत्ति से कंपित होते हैं, इसलिए इनका जो तारत्व होता है वो कम होता है। सीटी की आवृत्ति अधिक होती है, इसलिए अधिक तारत्व की ध्वनि उत्पन्न करती है। सीटी देखिए कितनी तेजी से आवाज़ करती है, तो क्या होता है, अधिक तारत्व की ध्वनि उत्पन्न करती है। पक्षी उच्च तारत्व की ध्वनि उत्पन्न करता है, जबकि शेर की दहाड़ का तारत्व मंद होता है। देखिए शेर दहाड़ता तो बहुत तेज से है, लेकिन उसकी आवाज़ जो में सुरीलापन नहीं होता, भारीपन होता है। तो शेर की तारत्व का जो दहाड़ का जो तारत्व होता है वो मंद होता है। जबकि पक्षी के तारत्व की बात करें तो बहुत ही सुरीली उसकी आवाज़ होती है, तो उसका जो तारत्व होता है वो उच्च होता है। नेक्स्ट है, बीस कंपन प्रति सेकंड से कम आवृत्ति वाली ध्वनियों तथा बीस हज़ार कंपन प्रति सेकंड बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति वाली ध्वनियाँ मानव कान नहीं सुन सकते हैं। ये अश्रव्य ध्वनियाँ कहलाती हैं। तो देखिए ध्वनियाँ भी तीन प्रकार की होती हैं, श्रव्य, अश्रव्य, पराश्रव्य। तो श्रव्य ध्वनियाँ वो होती हैं जो बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच में होती हैं, वो श्रव्य ध्वनियाँ होती हैं। और बीस हर्ट्ज से जो, से जो कम होती हैं, साथ ही में बीस हज़ार हर्ट्ज से जो ऊपर होती हैं, वो अश्रव्य ध्वनियाँ कहलाती हैं। मानव कानों के लिए श्रव्य की आवृत्ति का परास लगभग बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक होता है। मतलब बीस हर्ट्ज से जिनकी आवृत्ति बीस हज़ार हर्ट्ज तक होती है, वही ध्वनियों को मानव कान सुन सकते हैं। इन्हीं ध्वनियों को श्रव्य कहते हैं। कुछ जंतु बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक की आवृत्ति की ध्वनियों को सुन भी सकते हैं। तो देखिए पराश्रव्य ध्वनियाँ होती हैं बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर वाली, कुछ जंतु इसको सुन लेते हैं। कुत्तों में यह क्षमता होती है। पुलिसकर्मी उच्च आवृत्ति की ध्वनि उत्पन्न करने वाली सीटियों का उपयोग करते हैं जिसे कुत्ते सुन सकते हैं, लेकिन मानव नहीं सुन पाते हैं। तो यहाँ पर देखिए कुछ जंतु सुन लेते हैं जो बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर वाली ध्वनियाँ होती हैं। तो याद रखिएगा श्रव्य, अपश्रव्य और पराश्रव्य। तो श्रव्य जिनको हम सुन पाते हैं जो बीस से बीस हज़ार के बीच में, अश्रव्य जो आपकी बीस से कम हो जाती हैं, बीस हर्ट्ज से, पराश्रव्य हो जाती हैं जो बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर आ जाती हैं। तो ना ही हम अश्रव्य को सुन सकते हैं, अपश्रव्य को, और ना ही हम पराश्रव्य को सुन सकते हैं, हम केवल श्रव्य ध्वनियों को सुन सकते हैं। नेक्स्ट है पराश्रव्य ध्वनि उपकरण जो चिकित्सा के क्षेत्र में अनेक समस्याओं के अनुसंधान एवं निदान के लिए प्रयोग लाए जाते हैं, बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति पर कार्य करते हैं। तो देखिए चिकित्सा के क्षेत्र में इनका बहुत उपयोग किया जाता है जो आपकी पराश्रव्य ध्वनियाँ होती हैं। शोर तथा संगीत। अप्रिय ध्वनियों को शोर कहा जाता है। जब ध्वनि इतनी ज़्यादा तेज हो कि वो अच्छी ना लगे तो वही देखिए शोर कहलाता है। सुस्वर ध्वनि वह है जो कान को सुखद लगती है, जैसे हारमोनियम, सितार आदि। तो ये सुस्वर ध्वनि होती हैं, अच्छा स्वर होता है इनका, सुनने को अच्छी लगती हैं। नेक्स्ट, शोर प्रदूषण। वातावरण में अत्यधिक या अवांछनीय ध्वनियों को शोर प्रदूषण कहते हैं। जब अत्यधिक ध्वनि होगी वातावरण में, दिमाग को परेशान करेगी तो वो प्रदूषण होगा। शोर प्रदूषण के प्रमुख कारण वाहनों की ध्वनियाँ, विस्फोट, मशीनें, लाउड स्पीकर आदि हैं। कितने सारे आजकल लोग लाउड स्पीकर लगा देते हैं, कितना फालतू का शोर होता है। डीजे जो हैं फालतू का धक धक करते हैं, बहुत ही ख़राब है ये और शोर प्रदूषण होता है इससे। ऊंची आवाज़ में चलाए गए टेलीविज़न, ट्रांजिस्टर, रेडियो, रसोई घर के कुछ उपकरण, कूलर, वातानुकूल सभी शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी हैं। तो देखिए ऊंची आवाज़ में इनको नहीं चलाना चाहिए, मतलब भर के लिए चलाना चाहिए जितनी ज़रूरत हो।
लगातार प्रबल ध्वनि में रहने वाले व्यक्ति की सुनने की क्षमता अस्थायी अथवा स्थायी रूप जाती है। प्रबल ध्वनि में जो लोग लगातार रहते हैं, उनकी जो सुनने की क्षमता होती है, वो कभी कभी तो बिल्कुल ही नष्ट हो जाती है कभी कभी कुछ कम हो जाती है। देखिए, आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें। साथ ही में जो भी चैनल पर नए हैं, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको आगे भी मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.